Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 24 के लिए MBBS second round के लिए चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो गई है और वैकेंट seat भी MCC ने डाल दी है। इस बार कितनी वैकेंट सीट्स आ रही हैं, कितनी परसेंट वैकेंट रह रही हैं, कितनी परसेंट स्टूडेंट ने ऑक्यूपाई कर लिया है और वर्चुअल वैकेंसी कितनी है, इसके बाद में कैटेगरी वाइज कितनी सीटें वैकेंट होके आई हैं। इसके अलावा हम इस वीडियो में यह भी चर्चा करेंगे कि प्रीवियस ईयर में कितनी सीटें आती थी और अभी इस साल कितनी सीटें कम आई हैं या ज्यादा आई हैं और इन वैकेंट seat को देखते हुए क्या कट ऑफ रह सकती है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम वैकेंट seat के बारे में देख लेते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ दो कॉलेज नए ऐड हुए हैं इस राउंड के लिए, यानी कि उन दो कॉलेज में एक आंध्र प्रदेश का कॉलेज है जिसमें सेवन सीट्स ऐड हुई हैं और दूसरा महाराष्ट्र स्टेट है जिसमें सेवन सीट्स ऐड हुई हैं। तो ये दो स्टेट में टोटल 14 सीट्स ऐड हुई हैं इस बार। पिछले साल ये 125 सीट्स ऐड हुई थी आठ कॉलेजेज में, लेकिन इस बार सिर्फ दो ही कॉलेज ऐड हुई हैं second राउंड में। तो ये second राउंड में जो दो कॉलेज ऐड हुई, इनको ऐड होने के बाद कितनी सीटें आ गई, टोटल कितनी सीटें रह गई second राउंड के लिए, इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए एक बार देख लेते हैं कितनी परसेंट seat वैकेंट रही है second राउंड में। तो यहाँ हम all india quota और ओपन seat के बारे में बात करेंगे mbbs course के लिए। mbbs course में जो इस बार के लिए second राउंड में टोटल seat वैकेंट होके आई है वो 6130 सीट्स यानी 6130 seat वैकेंट होके आई है। first round में टोटल seat 10,443 सीट्स थी। इतनी seat के लिए counseling हुई थी, अलॉटमेंट हुआ था first round के लिए। टोटल कॉलेजें थी first round के लिए 397 कॉलेजेस, जिसमें तीन कॉलेजेस गर्ल्स कैंडिडेट के लिए थी और 394 कॉलेज बॉयज कैंडिडेट के लिए थी, यानी गर्ल्स के लिए 397 और बॉयज के लिए 394 कॉलेजेस अवेलेबल थी। इसमें दो कॉलेज और ऐड हो गई हैं सेवन second राउंड के लिए, तो टोटल 399 कॉलेजेस पार्टिसिपेट करेंगे second राउंड में। 400 का आंकड़ा छूने से एक संख्या कम रह गई है, एक कॉलेज कम रह गई है। 399 कॉलेजेस पार्टिसिपेट करेंगे second राउंड में। तो इस second राउंड में टोटल कॉलेजेस जो पार्टिसिपेट करेंगे वो 399 कॉलेजेस रहेंगे। अब second राउंड के लिए जो वैकेंट seat आई है वो 6130 सीट्स आई है, जो 58.70% हैं, यानी कि Vacant seat 58.70% vacant होके आई है second राउंड के लिए। और टोटल स्टूडेंट ने ऑक्यूपाई किया है 4343 सीट्स कैंडिडेट ने ज्वाइन कर ली है, यानी कि जो टोटल ज्वाइनिंग हुई है वो 41.30% हुई है, 41.30% Joining हो चुकी है। और वर्चुअल वैकेंसी है 2577।
ये वर्चुअल वैकेंसी वो होती है कि इन कैंडिडेट्स ने अपग्रेड का ऑप्शन दिया है। अगर इनकी seat अपग्रेड होती है तो पहले वाली seat कैंसिल हो जाएगी। तो ये वर्चुअल वैकेंसी है। इसके अलावा ऐसे 1766 कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपग्रेड का ऑप्ट नहीं किया है, यानी कि अपग्रेड का ऑप्शन नहीं दिया है। तो वर्चुअल वैकेंसी 2577 वैकेंसीज है यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये इत, इतने कैंडिडेट्स ने अपग्रेड का ऑप्शन नहीं दिया है। अब हम आगे बात करते हैं, ये तो हो गई कि कितने स्टूडेंट ने ज्वाइनिंग किया है और कितने seat वैकेंट रही है इसमें। अब कैटेगरी वाइज Vacant seat देख लेते हैं second राउंड के लिए। तो ओपन कैटेगरी में 2429 सीट्स वैकेंट हैं second राउंड के लिए। ओबीसी कैटेगरी में 1762 सीट्स हैं, ईडब्ल्यूएस में 629 है, एससी में 904 सीट्स हैं, एसटी में 407 सीट्स हैं, टोटल 600 सॉरी 6130 सीट्स वैकेंट हैं second राउंड के लिए। अब मैं आपको यहाँ बताऊँ प्रीवियस ईयर में कितने परसेंट seat वैकेंट होके आई थी और इस साल कितने परसेंट seat वैकेंट होके आई है। तो हम बात करें 2022 की, तो यहाँ 67 परसेंट सीट्स वैकेंट होके आई थी। एक बार 2021 का भी बात कर लेते हैं हम, तो 2021 में 70 परसेंट seat वैकेंट होके आई थी। 2021 में 70 परसेंट seat वैकेंट होके आई थी। इसके बाद में 2022 में 67 परसेंट seat वैकेंट हुई थी। 2023 में 62 परसेंट सीट्स वैकेंट हुई थी और अभी 2024 में 58 परसेंट सीट्स वैकेंट होके आ रही हैं। यानी कि मोटा मोटी देखा जाए तो हर साल 5 परसेंट डिक्रीज हो रही है, 5 परसेंट कम seat वैकेंट होके आ रही हैं। हर साल 5 परसेंट seat कम वैकेंट होके आ रही हैं, क्योंकि first round में स्टूडेंट ज्यादा ज्वाइन कर रहे हैं, seat को ज्यादा ज्वाइन कर रहे हैं। हर साल से पांच परसेंट पांच परसेंट seat ज्यादा ज्वाइनिंग हो रही है यहाँ पर। अब हम बात करते हैं Vacant seat, टोटल seat कितनी हो जाएँगी mbbs की टोटल seat. तो second राउंड में जो Vacant seat है 6130 सीट्स है। अब दो कॉलेज में 14 seat ऐड हुई है, एक कॉलेज में 7 seat तो दूसरी कॉलेज में भी 7 seat, टोटल 14 seat यहाँ ऐड हुई है second राउंड के लिए। तो टोटल जो seat रह गई वो second राउंड के लिए 6144 seat है, जो पिछली साल से कम है सीटें। पिछली साल इससे ज्यादा वैकेंट सीटें थी first round second राउंड के लिए। अभी Deemed University की Vacant seat भी 2826 seat है। तो ये तो मैंने आपको Vacant seat का बता दिया है कि इस साल 5 परसेंट seat कम वैकेंट होके आई है पिछली साल की बजाय।
और पिछले साल की बजाय इस बार कॉलेज भी कम ऐड हुए हैं, seat भी कम ऐड हुई है। अब कट ऑफ देख लेते हैं कि क्या कट ऑफ रह सकती है इसको देखते हुए, इस सीट्स को देखते हुए कि इतनी seat हमारे पास आई है तो क्या कट ऑफ रह सकती है, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं हम। तो कट ऑफ मैं आपको बताऊं, यहाँ पर जनरल कैटेगरी की कट ऑफ, जनरल कैटेगरी की कट ऑफ 655, जनरल कैटेगरी की 655, ओबीसी कैटेगरी की 654 या इसकी भी 655 रह सकती है, इसकी भी 655 रह सकती है। ईडब्ल्यूएस की 650 कट ऑफ आ जाएगी, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। एससी एसटी की कट ऑफ जो मैंने प्रीवियस वीडियो में second राउंड के लिए कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी वही कट ऑफ रहेगी, लेकिन इन तीन कैटेगरी की ये कट ऑफ रहने की पॉसिबिलिटी है। ये second राउंड की वैकेंट seat आने के बाद में, second राउंड की वैकेंट seat आने के बाद में ये कट ऑफ रह सकती है। यूआर 655, ओबीसी 654 या फिर 655, ईडब्ल्यूएस 650। तो ये जानकारी थी कितनी सीटें वैकेंट होके आई हैं, इससे कट ऑफ पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से दे दी है। और कोई जैसे भी अपडेट रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे बने रहें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें ताकि काफी सारे स्टूडेंट को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।